सड़क हादसे में नीमका थाना जिले के चार व्यक्तियों की मौत और साथ ही दो जने गंभीर रूप से घायल हुए हैं। कार और ट्रेलर की यह जबरदस्त भिड़ंत हुई है अजमेर के पास, जिसमें चला के निकटवर्ती चौकड़ी गांव के चार व्यक्तियों की मौत हो गई है। अजमेर के विजयनगर कस्बे के समीपस्थ अजमेर हाईवे पर गुरुवार रात को कार और ट्रेलर की भिड़ंत हो गई, जिसमें कार सवार चार जनों की मौत हो गई। वहीं दो जने गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें प्राथमिक उपचार के बाद अजमेर रेफर कर दिया गया। जानकारी के अनुसार नीमका थाना जिले के चौकड़ी गांव निवासी दिनेश कुमार अपने परिजनों के साथ सीकर से चित्तौड़गढ़ आए हुए थे। गुरुवार को चित्तौड़गढ़ से वापस लौटते समय विजयनगर से चार किलोमीटर दूर अजमेर हाईवे पर उनकी कार और ट्रेलर में भिड़ंत हो गई। इससे कार में सवार दिनेश कुमार, सोनू, प्रदीप व दिनेश की पुत्री भानु, संदीप, तनु और प्रियांशी गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना की जानकारी मिलते ही स्थानीय लोग मौके पर पहुंच गए। वहीं स्थानीय पुलिस भी मौके पर पहुंची तथा सभी घायलों को विजयनगर चिकित्सालय ले जाया गया, जहां पर चिकित्सकों ने दिनेश, सोनू, प्रदीप व भानु को मृत घोषित कर दिया। गंभीर रूप से घायल संदीप व प्रियांशु को प्राथमिक उपचार के बाद अजमेर रेफर कर दिया। तो यह घटना है सड़क हादसे की, जहां जिसमें नीमका थाना जिले के चार व्यक्तियों की मौत हो गई। घटना की जानकारी मिलने के बाद मसूदा वृत्त अधिकारी सज्जन सिंह भी मौके पर पहुंचे तथा घटना की संपूर्ण जानकारी ली है। वहीं पुलिस ने शवों को विजयनगर चिकित्सालय में रखवा दिया गया है, जहां पर शुक्रवार को शवों का पोस्टमार्टम किया गया है। तो यह इस वक्त की बड़ी खबर मिल रही है, जहां पर नीमका थाना जिले के चार जनों की सड़क हादसे में दर्दनाक मौत हुई है।